रूही छोड़ रही है पोतार हाउस रोहित के साथ हमेशा के लिए। पता चल गया कि Abhira की माँ है उसकी माता श्री की कातिल गिरी Abhira Ruhi की पैरों पर। जी हाँ दोस्तों, YEH RISHTA KYA KEHLATA HAI आने वाला एपिसोड होने वाला है धमाकेदार, जहां संजय देता है मनीष को धमकी कि अगर तुम सबके सामने कल घट स्थापना पे मेरे पैरों पर गिरकर मुझसे माफी नहीं मांगते हो तो मैं रूही और Abhira बहन बहन ये सच्चाई पूरे परिवार के सामने बता दूंगा कि Abhira की जो माँ है वो रूही की माता श्री की कातिल है। जिसके बाद मनीष रेडी हो जाता है। जी हाँ, मनीष नहीं चाहता है कि सच्चाई ऐसे रिवील हो और दो बहनें जिनका अभी अभी इतना अच्छा मिलन हुआ है, इतनी अच्छी शुरुआत हुई है, उनके बीच में नफरत हो जाए। जहां घट स्थापना होती है तो वहीं पर मनीष हाथ जोड़ता है और सबके सामने संजय से माफी मांगता है। तो वहीं पर सभी लोग शौक हो जाते हैं देखकर कि आखिर मनीष ऐसा क्यों कर रहा है संजय के साथ। भाई कृष्ण ने सुन लिया है कि संजय ये सारी चीजें जो है बदला लेने के लिए कर रहा है। कृष्ण को पता चल गई है अपने पापा संजय की सारी काली करतूत। तो वहीं आने वाले एपिसोड में जब संजय ये सब कुछ कर रहा होगा तो भाई अब यहाँ पर ये खुलासा हो जाएगा कि मनीष ये सब इसलिए कर रहा है क्योंकि जो Abhira है वो रूही की बहन है। जी हाँ, अक्षरा की बेटी है Abhira, यानी कि रूही के जो माता श्री है उनकी कातिल कोई और नहीं बल्कि Abhira की माँ है। इतनी बड़ी सच्चाई खुलने के बाद रूही का गुस्सा सातवें आसमान पर होता है। अपकमिंग एपिसोड में रूही जोर का धक्का देती है Abhira को और कहती है कि तुम नहीं हो मेरी बहन, और गुस्से में कमरे में चली जाती है जहां पर वो बहुत तमाशा करती है। जहां Abhira उसे मनाने की कोशिश करती है, माफी मांगती है, तो वहीं रूही कहती है कि रोहित उससे कह दो कि वो यहाँ से चली जाए वरना मैं पागल हो जाऊंगी। तो वही रोहित कहता है अरमान से कि वो Abhira भाभी को लेकर चली जाए, लेकिन अरमान ने कह दिया है कि मुझे पूरा विश्वास है कि तुम्हारी माँ की इसमें कोई गलती नहीं है। तो वहीं पर अरमान को लेकर विद्या कहती है कि अब मेरे बेटे का क्या होगा, उसकी जिंदगी में Abhira जैसी लड़की आई जिसकी वजह से गोइंका परिवार की खुशियां छिन गई। लेकिन भाई जब यहाँ पर रूही कमरे से निकलेगी तो वो रोहित के साथ घर छोड़कर जा रही होगी और ये कहेगी मैं एक ही छत के नीचे Abhira के साथ नहीं रह सकती हूँ। तो वहीं Abhira अब गिरने वाली है रूही के पैरों पर, उससे कहने वाली कि वो घर छोड़कर ना जाए, वो चली जाएगी इस घर को छोड़कर, सबको छोड़ के सबसे दूर। तो वहीं पर अब रूही क्या करेगी, क्या वो अपनी बहन Abhira को माफ कर पाएगी, क्या ये सच्चाई रिवील हो पाएगी कि आरोही की मौत की वजह अक्षरा नहीं थी, वो सिर्फ एक हादसा था। दोस्तों हमें कमेंट में शेयर करें, क्या लगता है आपको, क्या Abhira को ये घर छोड़कर हमेशा के लिए चला जाना चाहिए, क्या यही सही वक्त है, या फिर आपको लगता है कि Abhira के साथ जो कुछ भी हो रहा है वो एकदम गलत है। तो हमें ढेर सारे कमेंट्स के शेयर करें। ऐसी टीवी के लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।